जब भी आप किसी भी चीज से डर कर बैठे हैं, आपका दुख आपके सिर पर है, और जैसे ही आप साहसी बने, सामना करने के लिए तैयार हुए, उसी समय आपका दुख दूर होता है। कृष्ण भगवान समझाना चाहते हैं, अगर अपने दुख से मुक्ति पाना चाहते हो तो दुख से मुक्ति बहादुरी से मिलेगी, कायरता से नहीं मिलेगी। कायरता छोड़ो, जो होगा देखा जाएगा, सामना करेंगे। डर कर भागते रहिए। जो डर कर भागता है वो चैन से नहीं सो पाता, ये ध्यान रखना। सबसे शक्तिशाली माना जाता है हाथी, और बुद्धिमान भी है। जो लोग जंगल में काम करते हैं या इस जीव विज्ञान को जानते हैं, उन्हें पता है कि रात्रि में जब ये सोते हैं हाथी, तो बाकी सारे के सारे सो रहे होंगे, दो खड़े होके जागेंगे, एक उस साइड में और एक इस साइड में, बाकी सो रहे होंगे। दो ड्यूटी देते हैं अपनी, चौकीदार बन के खड़े होंगे कि हम जागें ये सोए। शेर रात में भी सोएगा, दिन में भी सोएगा, और अकेला बैठा होता है। अब समस्या क्या है, इतनी बड़ी ताकत वाले सारे के सारे सो जरूर रहे, लेकिन दो की ड्यूटी है, भैया तुमने जागना है, आवाज कर देना, फिर हम उठ करके आएंगे और फिर सामना करेंगे। क्योंकि फिक्र है, फिक्र जो है चैन से सोने भी नहीं देगी, उनका कान लगे रहते हैं, कोई आवाज आए तो फिर उठना है। शेर लंबी तान के दिन में भी सो जाता है, रात में भी, और यहां तक होता है कि अगर वो आंखें बंद करके सोया पड़ा है तो आप बराबर से निकलते रहिए, कुछ नहीं करेगा। और जब भूखा होगा तो उठकर चलेगा, तो फिर कुछ करेगा ही करेगा, फिर आप कहीं भी रहिए, आप झाड़ी में छिप के बैठ जाइए, सूंघता हुआ पहुंचेगा। अब प्रश्न ये आता है, एक शक्तिशाली भी, क्योंकि शेर की ताकत उतनी बड़ी नहीं है जितनी हाथी की है। हाथी की बहुत बड़ी ताकत है, लेकिन डर है, शौर्य नहीं है। इसलिए अगर कहीं पर भी शौर्य की, बहादुरी की उपमा दी जाएगी तो शेर से दी जाएगी, हाथी से नहीं दी जाती। जब तक आप शेर बनकर रहते हैं तो दिन में भी चैन से सोओगे, रात में भी चैन से सोओगे, क्योंकि जब मुकाबला करने की बारी आएगी, खतरे से लड़ने के लिए जो हर पल तैयार रहता है वो चैन की नींद सो सकता है। नहीं तो रो, इसने ये कह दिया, उसने वो कह दिया, अब तो मैं यहां नहीं रुकूंगा। दो दो मिनट में तो नाक पर गुस्सा आता है, और उसके बाद अपना घर छोड़कर भागो, नौकरी गई। कितने लोग आते हैं, आके कहते हैं हमारी नौकरी छूट जाती है बार बार। क्यों छूटती है? अपने को बर्दाश्त नहीं होता, गलत चीजें हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। हमने कहा कि आपको घर से लेकर बाहर तक हर जगह एडजस्ट करना ही पड़ेगा। भगोड़ा बनकर चलते रहोगे तो रोज रोज नौकरी छूटती रहेगी, और अगर जम के सामना करोगे तो एक ही जगह नीचे से चल करके ऊपर तक पहुंचोगे। एक जगह टिकिए तो सही। सब जगह दुश्मन ही बैठे, प्यार करने वाले लोग भी तो हैं। और बहादुरी तो यही है कि जो जीतना होता सिर्फ हथियारों से नहीं है, प्यार से भी तो जीता जाता है। आप दिल से किसी को अपना बना लें, सैक्रिफाइस करना पड़ेगा उसके लिए, अपनी मैं को मार के झुकना पड़ेगा, मिलना पड़ेगा, उन्हें अपना बनाना पड़ेगा। जो तुम्हारे लिए कुछ कर रहे हैं तो तुम उनके लिए क्या करते हो? इतना कुछ करिए कि आपके बिना उनका काम चलना मुश्किल हो जाए। जिनका काम आपके बिना चलना मुश्किल हो जाएगा वो आपके पीछे पीछे घूमेंगे, और जिनको आपकी जरूरत ही नहीं है वे उनके पीछे आप घूमते रहिए। इसलिए अयोग्य आदमी चापलूसी में लगा रहता है और योग्य आदमी कर्म में लगता है, उसकी चापलूसी मालिक किया करते हैं, और एक वो जो मालिकों की चापलूसी करते हैं। बनिए कुछ तो क्या समझे आप? पहला आदेश, कायर मत बनिए। कायरता जिंदगी में कहीं भी है, किसी भी क्षेत्र में है, उसे तोड़िए।
दूसरी बात उन्होंने कही है कि तुम खुद को पहचानो, तुम क्या हो, क्योंकि तुम्हें ये शोभा नहीं देता, कायरता तुम्हें शोभा नहीं देती, क्योंकि तुमने कितने कितने साहसिक कार्य किए अपनी जिंदगी में। पिछले सब कार्यों को ध्यान में देना जब जब आप बहादुर बने। और आप एक बात ध्यान रखना, जब भी आप अपने पर्सनैलिटी पर, अपने व्यक्तित्व पर दृष्टिपात करेंगे तो आपको एक बात समझ में आएगी, उन्हीं चीजों को आप सराहेंगे जहां आप बुद्धिमान थे, जहां आप साहसी थे, जहां आपने जोखिम लेकर बड़े काम किए, जहां आपने जीत हासिल की। वो सब चीजें याद करके आप कहते हैं हाँ ये मैंने समस्या ऐसे सुलझाई थी, ये काम मैंने ऐसे कर लिया था, यहाँ मैं डरपोक नहीं बना था, यहाँ मैं बहादुर बना था, यहाँ मैंने समस्या को सुलझाने के लिए पूरी बहादुरी से जाकर बात की प्यार से, और मैंने पराये को भी अपना बना लिया था। पराये को अपना बनाने का मतलब अपनी ताकत बढ़ाना। आपके रिश्ते आपकी ताकत है। जब आप अपने रिश्तों की ताकत बढ़ा लेते हैं तो उसके बाद दिखाई देते हैं कि आप पहले से बढ़ गए हैं। आप अकेले थे और आपके साथ आपका एक अपना मित्र मिल गया तो आप दुगने हो गए। जिस दिन आपके साथ चार लोग हो गए तो उस दिन आपकी ताकत चार गुनी हो गई। जिस दिन दस लोग आपके साथ में प्यार से एक दूसरे के साथ इस तरह खड़े हैं कि उनकी अपनी पहचान नहीं, वो कहते हैं हम सब एक, सारी उंगलियां एक, इसी को तो पावर कहते हैं। तो प्रेम की शक्ति से अपने आप को शक्तिवान बनाना, तो पहचानना कि आप कौन हो। जब आप अपने आत्म स्वरूप को पहचानते हो, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण ने आगे दूसरे अध्याय के आठवें श्लोक में यही समझाया कि पहले तो तुम पहचानो कि तुम कौन हो। अंतवंत इमे देह नित्यस्योक्ताः शरीरिणः अनाशिनो अप्रमेयस्य तस्मात् युध्यस्व भारत। समझाना चाह रहे हैं, ये तुम्हारा शरीर ये नश्वर है, ये तुम नहीं हो। तुम कौन हो? नित्य अविनाशी अपरिवर्तनशील जीवात्मा। तुम नहीं मिटोगे। तुम्हारा अपना स्वरूप क्या है? बदलेगी देह, देह के अवस्थाएं भी बदलेंगी।
जिस शरीर में तुम हो उसकी अवस्थाएं बदलेंगी। बचपन, किशोर, बालपन जाएगा, किशोर अवस्था आएगी, किशोर अवस्था जाएगी, यौवन आएगा, यौवन फिर अधेड़ अवस्था में पहुंचेगा और अधेड़ अवस्था फिर वार्धक्य में, बुढ़ापे में। सारे परिवर्तन शरीर के, लेकिन जो अप्रमेय है वो तुम हो, जो बदलेगा नहीं वो तुम हो। जिसका अंत होगा, जिसकी सीमाएं हैं शरीर, लेकिन जो असीम का हिस्सा है वो तुम हो, तुम्हारी आत्मा है। तुम अपने को पहचानो, तुम मिटने वाले नहीं हो, पहले भी थे, आज भी हो, आगे भी रहोगे। इसलिए डर किस बात का? देखिए Gita में जिस चीज को सबसे ज्यादा बल दिया भगवान ने, यह समझाने की कोशिश की कि तुम कौन हो, मतलब वो आत्मा जो मिटता नहीं। नैनम छिंदंती शस्त्राणि, शस्त्र नहीं काट सकता इसे। नैनम दहति पावकः, आग नहीं जला सकती। न शोष्यति मारुतः, हवा सुखा नहीं सकती। न क्लेदयन्ति आपः, पानी गीला करके गला नहीं सकता इसे। मतलब हवा, पानी, आग, शस्त्र जो भी मिटाने वाली चीजें हैं वो शरीर पर असर डालेंगी, नश्वर संसार पर असर डालेंगी, तुम्हारी आत्मा पर नहीं। तुम ये हो। सीधा मतलब है भगवान कहते हैं कि तुम अविनाशी नित्य रहने वाली आत्मा हो, ऐसी जीवात्मा हो जो शरीर धारण करके बार बार इस पृथ्वी ग्रह पर आते हो और फिर लौट जाते हो। तुम मिटते नहीं हो। सावरकर ने जब उनको उम्र कैद की सजा और वो भी डबल दे दी, अंग्रेज जज थे, भारत देश के क्रांतिकारी को डबल उम्र कैद की सजा दी, तो उन्होंने क्या कहा, यह सजा ना देकर फांसी चढ़ा दो। क्यों? बोले इतनी उम्र तक जेल में बैठे रहेंगे तो बेकार हो जाएंगे, हम तो इतनी देर में जन्म लेके दोबारा आ जाएंगे। बोले फिर क्या करोगे? बोले फिर तुम्हारा सामना करेंगे, इतनी देर में तो मैं जवान होकर के आ जाऊंगा लड़ने के लिए।
अब जज कहता है कि दुनिया भर के लोग डरते हैं मरने से, मरने का डर ही दुनिया में सबसे बड़ा डर होता है। दर्शनकारों ने लिखा ना कि पांच ही तो क्लेश दुखदाई चीजें होती हैं, अविद्या अस्मिता राग द्वेषा अभिनिवेशा इति पंच क्लेशा। पांच क्लेश हैं दुनिया में, उसमें सबसे ज्यादा अभिनिवेश। मैं रह नहीं पाऊंगा, मेरी चीजें ना मिट जाए, मेरा नाम ना मिट जाए, मेरा घर ना मिट जाए, मेरी पहचान ना मिट जाए, मैं जो कुछ भी हूं वो खत्म ना हो जाए। ये डर सबसे बड़ा डर है दुनिया में। तो जहां किसी भी तरह का डर रहता है ना, वहां आदमी को चिंता रहती है और उस किसी चीज के खोने का दुख, निराशा, मिट गए, बर्बाद हो गए, अब हम क्या हैं। किसी आदमी को राजमहल से झोपड़ी में बैठा दिया जाए, उसका राजापन खत्म हो जाता है, अमीरी खत्म हो जाती है। कुछ लोग अंदर से अमीर होते हैं, कहीं भी बैठा उनकी अमीरी नहीं जाती, वो वैसे ही शान से जिएंगे जैसे वहां बैठे थे, कुर्सी पर बैठे हों या कुर्सी से नीचे उतर जाएं, उनका की बादशाहत जाया नहीं करती, क्योंकि जिसकी बादशाहत अंदर है उसे कोई नीचे नहीं उतार सकता। और जो बाहर से ओढ़ी हुई चीज, सुना है ना आपने कि चूहे को बिल्ली से डर लगता था तो वो चूहा भागते भागते ऋषि के चरणों के पास आके बैठ गया छिप के। वो पांव हिलाए, वो दौड़ के फिर आए, वहां छिप के बैठ जाए। तो ऋषि ने जो है वो भाषा जानते थे जीवों की, तो अपनी उन्हीं की भाषा में बात की, यहां क्यों बैठा है, मुझसे डर नहीं लगता? बोले तुम्हारे अंदर तो फिर भी दया है, लेकिन जो मेरे पीछे पड़ा हुआ है ना वो बिलोटा सामने है, वो खा जाएगा मुझे। तुम तो लात वात से भगा दोगे, थोड़ी बहुत चोट लगेगी, वो तो पूरा ही मार के खाएगा, इसलिए तुम्हारे पास बैठे हैं। दया आ गई, बोले क्या चाहते हो? बोले डर खत्म हो जाए। तो उन्होंने कहा ठीक है, बिल्ली बन जाओ, जो डरा है उस जैसे बन जाओ। बिल्ली बन गई, चूहा बिल्ली बन गया। बिल्ली बनने के बाद एक दिन फिर आया और पीछे जहां उनका आसन था, जिस सिंहासन पे बैठे हुए थे, साधना कर रहे थे, चौकी पे बैठे हुए, उसके पीछे आकर बिल्ली छिप गई। इन्होंने पूछा क्यों डर रहे हो? बोले कुत्ता पीछे पड़ गया है।
अच्छा, इतना परिवर्तन किया तब भी तुम्हारा डर नहीं गया? बोले कुछ भी आप बना रहे हैं डर फिर भी लगता है। बोले नहीं, तुम्हारा डर खत्म करेंगे, तुम्हें कुत्ता बनाते हैं। बच्चों की कहानी है ना, सार सुन लीजिए। कुत्ता भी डरता हुआ आया एक दिन, पूछा क्यों डर रहे हो? बोले शेर है बाहर और बहुत मोटा है, बहुत बुरी तरह काट के खाएगा, चलो तुम्हें शेर बना देते हैं, अब तो किसी का डर नहीं रहेगा। बोले अब किसी का डर नहीं। शेर बनने के बाद कहते हैं कि एक दिन वो उन्हीं को खाने आ गया और उन्होंने ऑर्डर कर दिया जा फिर से चूहा बन। ऐसे आपने कहानी सुनी, लेकिन मैं इसको ऐसे ना कह के थोड़ा मोड़ देता हूं कि वो एक दिन फिर आ गया डरा हुआ, क्योंकि बाहर एक दो शेर और आए हुए थे। अब ऋषि ने पूछा क्यों डरता है, तुझे शेर बना दिया? बोले शेर तो बना दिया, दिल तो अभी भी चूहे का ही है ना। तुमने बाहर से तो चेंज कर दिया है लेकिन अंदर तो चेंज नहीं किया ना। अंदर चेंज कर दिया तो चूहा भी शेर है, और अगर अंदर चेंज नहीं किया तो शेर भी चूहा है। भगवान श्री कृष्ण चूहे को ही शेर बना रहे हैं। चिड़ियंते मैं बाज लड़ाऊं, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने कहा था। शक्ति दी जा सकती है। तो इसलिए कहते हैं कि पहले तो तुम अपने स्वरूप को पहचानो कि तुम हो कौन, न मरने वाली आत्मा हो। इसलिए मैं जो आपको सुना रहा हूं सिर्फ इसमें प्रेरणा ही नहीं है, जीवन गाथा है, ये वो संदेश है जिसे सुनने की आवश्यकता है। और सिर्फ सुनना नहीं, अपनाना है। एक तो आज से डरपोक बनकर नहीं जियोगे।
परम पूज्य श्री Sudhanshu ji Maharaj एवं Dr Archika दीदी जी के पावन सानिध्य में Vishwa Jagriti Mission पिछले कई वर्षों से जनहित को सुख समृद्धि एवं रिद्धि सिद्धि प्राप्त कराने हेतु गणेश लक्ष्मी महायज्ञ का आयोजन करता आ रहा है। इसी क्रम में इस वर्ष भी आनंदधाम आश्रम के पवित्र प्रांगण में 16 से 19 अक्टूबर 2024 तक 108 कुंडीय गणेश लक्ष्मी महायज्ञ आयोजित किया जा रहा है, जिसमें गणेश लक्ष्मी के महाजाप के साथ-साथ मंत्राहुति विशेष रूप से होगी।
स्वाहा।
साथ ही 17 अक्टूबर को वरदान सिद्धि साधना में सम्मिलित होकर देव गुरु कृपा प्राप्त करें। कार्यक्रम की रूपरेखा दिनांक 16 से 19 अक्टूबर 2024 प्रातः 8 बजे। विशेष कार्यक्रम 17 अक्टूबर वरदान सिद्धि साधना एवं शरद पूर्णिमा पर गुरु दर्शन। आयोजक Vishwa Jagriti Mission. आप सब परिवार इस कार्यक्रम में सादर आमंत्रित हैं। आप घर बैठे भी यज्ञ में भाग ले सकते हैं। यज्ञ में यजमान बनने के लिए संपर्क करें। परम पूज्य सद्गुरुदेव श्री Sudhanshu ji Maharaj एवं Dr Archika दीदी जी के पावन सानिध्य में दिव्य भक्ति सत्संग। कार्यक्रम की रूपरेखा दिनांक 24 से 27 अक्टूबर 2024 सायं 5 से 7 बजे। 26 से 27 अक्टूबर वरदान सिद्धि साधना प्रातः 8 बजे। 27 अक्टूबर गुरु मंत्र दीक्षा प्रातः 11 बजे। सत्संग स्थल करमवीर गार्डन सेक्टर 11 डी मिलन वाटिका के पीछे फरीदाबाद। आयोजक Vishwa Jagriti Mission फरीदाबाद मंडल। संपर्क सूत्र, आप सभी इस कार्यक्रम में सादर आमंत्रित हैं।
परम पूज्य श्री Sudhanshu ji Maharaj एवं ध्यान गुरु Dr Archika दीदी के सानिध्य में Vishwa Jagriti Mission द्वारा 26 से 30 नवंबर 2024 तक श्री कृष्ण ध्यान योग का आयोजन किया जा रहा है। Vishwa Jagriti Mission पिछले कई वर्षों से अलग-अलग स्थानों पर ध्यान साधना शिविर आयोजित करता आ रहा है, जिनमें अयोध्या, मनाली, ऋषिकेश जैसे पवित्र स्थानों पर विशेष तौर पर ध्यान के शिविर लगाए जाते हैं। इन शिविरों के माध्यम से अब तक हजारों साधकों ने महाराज श्री से साधना के द्वारा अपने मन को एकाग्र कर अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण करना सीखा। ये पहली बार है जब महाराज श्री भगवान श्री कृष्ण की नगरी में ध्यान साधना आयोजित करवाने जा रहे हैं। इस कार्यक्रम में द्वारका तीर्थ दर्शन के साथ-साथ गोमती स्नान, समुद्री सैर, जप तप और ध्यान करने का भक्तों को सुनहरा अवसर प्राप्त हो रहा है। द्वारका तीर्थ में साधकों के सुखद आवास के लिए सर्व सुविधा युक्त वातानुकूलित कमरे, होटल और धर्मशालाएं आरक्षित करवाई जा रही हैं।
ध्यान साधना शिविर में भाग लेने वाले साधकों के लिए स्थान सीमित हैं। जल्द ही अपना स्थान सुनिश्चित करें और अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।